Hello everyone, welcome to our channel iPaper classes. दोस्तों फिर से एक नई वैकेंसी में आप सभी का स्वागत है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्या है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, ठीक है, आई सी ए आर में न्यू वैकेंसी आ चुकी है। लगभग आपकी छः सौ इकतालीस पोस्ट हैं, मतलब अच्छी पोस्ट है। तो आइए उनके बारे में डिस्कस करते हैं। दोस्तों टोटल चीज़ बताई जाएगी, syllabus क्या रहने वाला है, ठीक है, एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है और हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है, फ़ीस कितनी लगने वाली है और एज लिमिट क्या क्या है, ठीक है। तो टोटल चीज़ डिस्कस करते हैं। और दोस्तों स्टार्ट करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको डेली ऐसी वैकेंसीज की अपडेट जो है ना वो पहले से पहले और सबसे पहले मिल जाती है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्लास को। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे क्या है हमारा भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, ठीक है, जो इसमें हमारा मतलब ये जो examination exam submission of online application जो हमारा मतलब ये जो एडवर्टीजमेंट हुआ है ना, ये हुआ है हमारा अट्ठारह दिसंबर को, ठीक है। कब तो हुआ है दोस्तों, अट्ठारह दिसंबर को हुआ है। और लास्ट डेट जो है इसकी वो है हमारी, यदि फीस सबमिट की बात करें तो दस जनवरी दो हज़ार बाईस, ठीक है, ग्यारह बजे तक, साढ़े ग्यारह बजे तक आप कर सकते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, अब हम बात करें इसमें मतलब कितनी पोस्ट है, टोटल है हमारी छः सौ इकतालीस पोस्ट, ठीक ठीक है दोस्तों, छः सौ इकतालीस पोस्ट हैं टोटल। तो देखते हैं किस किस चीज़ में आगे चलते हैं। ये हमारा एलिजि इसमें हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, इसमें हमारा मैट्रिकुलेशन दे रखा है, ठीक है, मतलब टेंथ पास होना चाहिए, ठीक है। क्या है दोस्तों, टेंथ पास होना चाहिए सिक्सटी परसेंट के साथ। इसमें दे रखा है, आप मतलब मेंशन कर रखा है fifty point nine nine percent भी मान्य नहीं है, ठीक है, सिक्सटी परसेंट होनी चाहिए मिनिमम, तभी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या दोस्तों tenth pass tenth pass out होना चाहिए सभी कैंडिडेट, और लगभग सिक्सटी परसेंट तो आ ही जाते हैं। तो आइए दोस्तों चेक करते हैं आगे क्या है हमारा इसमें। एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों एज लिमिट हमारी अट्ठारह साल होनी चाहिए, ठीक है, दस जनवरी दो हज़ार बाईस तक हमारी अट्ठारह साल कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है, वो ही भर सकते हैं एग्ज़ाम को। तो आगे चलें, नीचे देखते हैं। अब हम फ़ीस की बात करते हैं, ठीक है, तो इसमें फ़ीस क्या रहने वाली है, तो नीचे चलते हैं। आप फ़ीस देख पा रहे होंगे यहाँ पे क्या है दोस्तों, you R O B C, ठीक है, या ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट वाले जो होते हैं उनकी बात करें तो आपका एग्जामिनेशन फ़ीस टोटल है कितनी, वन थाउजेंड, ठीक है। रजिस्ट्रेशन फ़ीस तीन सौ रखी गई है और एग्जामिनेशन फ़ीस सात सौ, तो टोटल हो जाएगा हमारा एक हज़ार। और यदि वुमेन can women candidate हो गए या हमारे एस सी वाले हो गए, ठीक है, उनके लिए रखी गई है कितनी दोस्तों, तीन सौ, ठीक है। एग्जामिनेशन फ़ीस कोई नहीं है उनके लिए, नील रखी गई है। तो ये था दोस्तों इसका मतलब ओवरव्यू, टोटल छः सौ इकतालीस पोस्ट है, ठीक है, छः सौ इकतालीस। अब दोस्तों इसके syllabus के बारे में यदि हम डिस्कस करें तो syllabus पर चलते हैं थोड़ा।
अच्छी पोस्ट है दोस्तों, और सेंटर के बारे में भी दे रखा है कि कहाँ कहाँ पर आपको चूज़ करना है, ठीक है। तो ये है इसका एग्ज़ाम पैटर्न। क्या है दोस्तों, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए किसी भी बोर्ड से, ठीक है। और हमारा जो सिलेबस है, एग्जामिनेशन रिटर्न जो एग्ज़ाम होगा, तो उसमें आपका क्या है दोस्तों, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। कितनी दोस्तों, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग रहेगी। और चार सेक्शन, चार सेक्शन में होगा आपका, जनरल नॉलेज होगा, मैथमेटिक्स होगा, साइंस होगा, सोशल साइंस होगा, ठीक है। पच्चीस नंबर की होगी जनरल नॉलेज, पच्चीस नंबर का ही मैथ होगा, पच्चीस नंबर की साइंस होगी और पच्चीस नंबर का ही सोशल साइंस होगा। डेढ़ घंटे का आपको समय दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। कितना है, डेढ़ घंटे का। तो आगे देखते हैं क्या है दोस्तों, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको मिल जाएगा। क्या है, bilingual in Hindi and English section, ठीक है। टोटल जो है हमारा हिंदी एंड इंग्लिश में दोनों में होगा। तो आगे चलें दोस्तों, अब इसका सिलेबस जो है ना मेन चीज़, तो ये देख लेना आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे अच्छे से। क्या है दोस्तों, एक तो जनरल नॉलेज और मैथमेटिक्स, साइंस और social science. Question may be designed to test knowledge for current events, ठीक है। जनरल नॉलेज में आपके करंट इवेंट्स आएंगे और हिस्ट्री हो गई, कल्चर हो गई, ज्योग्राफी हो गई, इकोनॉमिक साइंस हो गई, जनरल पॉलिटी हो गई, ठीक है। और हमारा क्या है, साइंटिफिक रिसर्च। तो ये हमारा जनरल नॉलेज का है, मतलब ज़्यादा कुछ नहीं है। और टोटल करंट इवेंट तो आपको करना ही, वर्ल्ड का भी और इंडिया का भी, ठीक है। ये हो गया हमारा जनरल नॉलेज। मैथमेटिक्स में बात करें क्या है, नंबर सिस्टम, फंडामेंटल अर्थमेटिक दे रखा है, ठीक है। ऑपरेशन है, एल्जेब्रा है, ज्योमेट्री है, मेंसुरेशन है, ट्रिग्नोमेट्री है, ठीक है दोस्तों। तो ये सब कुछ हमारा मैथमेटिक्स का है। साइंस की बात करें तो साइंस में भी हमारा फिजिकल, केमिकल, ठीक है, एंड नेचर, बिहेवियर, तो ये सब कुछ दे रखा है इसमें। सोशल साइंस में भी आपका कुछ टॉपिक्स दे रखे हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है सिलेबस तो। तो ये हमारे चार सेक्शन में पेपर होने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें आपका चार सेक्शन में पेपर होगा, पच्चीस पच्चीस नंबर का टोटल दे रखा है, डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। तो दोस्तों अच्छी वैकेंसी है, छः सौ इकतालीस पोस्ट है, ten plus tenth pass out के लिए है ओनली, ठीक है। और जितने भी स्टूडेंट हैं जो मतलब भरना चाहते हैं इसे, तो वो कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि हाँ सर हम अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। और फीस तो आपकी है ही, क्योंकि फ़ीस तो अच्छी खासी रखी गई है, कितना एक हज़ार रुपये अच्छी खासी फ़ीस रखी गई है, तो जो भी भरें तो सोच समझ कर भरें, ठीक है। वैसे कोई दिक्कत नहीं है इसमें, अच्छा है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान अच्छी पोस्ट है एकदम, छः सौ इकतालीस निकली है, काफ़ी है। टेंथ के लिए स्पेशल हैं तो ये और भी अच्छी बात है, क्योंकि ट्वेल्थ वाले अप्लाई नहीं कर सकते, तो इसलिए कंपटीशन कम होगा, क्योंकि कंडीशन लगा रखी है ना कि सिक्सटी परसेंट होनी चाहिए। दोस्तों अच्छी है मतलब वैकेंसी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप ऐसी डेली अपडेट हमारे से चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, धन्यवाद दोस्तों।